Now students लेते हैं question number 58. A boy walks from his classroom uh, to the bookshop along a straight corridor towards north. अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, देखिए ये देखिए, अब ये जो टुवर्ड्स नॉर्थ इन्होंने हमसे बात करी है ना, ठीक है, ये डायरेक्शन बता रहे हैं और ज़्यादा आपको इसमें टेंशन नहीं लेना है। मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से। देखिए ये नॉर्थ है, ठीक, ये साउथ, ये ईस्ट, ये west, okay, north south east west. जो कॉरिडोर है, जहां से बच्चा, कॉरिडोर कह रहा हूँ सॉरी, जो उसका classroom है, जहां से भी बॉडी motion स्टार्ट करेगी, सुन लो, जहां से भी कोई बॉडी motion स्टार्ट करेगी ना, उसको जब भी ये नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट की बात करे तो motion आप ओरिजिन से स्टार्ट करा दो। कहां से? ओरिजिन से। ओरिजिन क्या होता है? जहां पे ये वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस मीट करती है, ये ओरिजिन है, ठीक, ये ओ, ओ का मतलब ओरिजिन, ठीक। तो ओरिजिन से motion स्टार्ट करा दीजिए आप। क्या बोला उसने? A boy walks from his classroom. अब चलिए बॉय को वॉक कराते हैं, कहां से? classroom से। ओरिजिन पे इसका classroom है, जहां से वो स्टार्ट करेगा उसको ओरिजिन पे लेना है, ठीक। किधर मूव करता है? अलोंग अ स्ट्रेट कॉरिडोर, सीधा कॉरिडोर है, स्ट्रेट कॉरिडोर है, मतलब स्ट्रेट motion हो रहा है, स्ट्रेट लाइन में motion हो रहा है नॉर्थ की तरफ। तो ये नॉर्थ की तरफ जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है बच्चा, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, कितना, कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है? 20 मीटर इन 25 सेकेंड, ठीक। तो मान लो कि मैं इसको थोड़ा डार्क कर देता हूँ, यहां से चल रहा है और यहां पे आ गया, ओ से चला गया और ए पे आ गया, ये लीजिए इस तरीके से, ठीक। कितना डिस्टेंस है? 20 मीटर है, ठीक। टाइम कितना है? 25 सेकेंड है। ओके स्टूडेंट्स, सो ध्यान दें, ओ से ए तक जाने का डिस्टेंस 20 मीटर, मतलब ये पाथ लेंथ कितनी है? 20 मीटर। टाइम कितना लगा? 25 सेकेंड। फिर कह रहा है कि to reach the book shop, मतलब ये बुक शॉप है, यहाँ क्या है? बुक शॉप है, और ये उसका classroom है, यहाँ क्या है उसका classroom है, ठीक है बच्चों, ओके। अब आगे उसने क्वेश्चन बोला आफ्टर बाइंग अ बुक, यहां जाएगा बुक खरीद के लेके वापस आ जाएगा। After buying a book he travels the same distance in the same time, same distance in the same time, मतलब वापस आने का जो डिस्टेंस है वो भी 20 मीटर है, ऑब्वियसली 20 मीटर ही होगा, वापस उसी रास्ते से वापस आएगा। और टाइम भी क्वेश्चन में वही दिया, यानी कि उसने अपनी स्पीड नहीं चेंज करी, जिस स्पीड से गया था उसी स्पीड से वापस आ गया, ओके। तो यहां पे देखिए स्टूडेंट्स, ये देखिए यहां पे मैं कलर थोड़ा सा चेंज कर दे रहा हूं, ठीक है। सो यहां देखिए ये वापस आने का डिस्टेंस भी कितना है? 20 मीटर, और टाइम भी वापस आने का कितना है? 25 सेकेंड, ओके। अब उन्होंने हमसे क्वेश्चन पूछा क्या कि what is the average speed. अब आपको पता है एवरेज स्पीड क्या होती है, एवरेज स्पीड क्या होता है students? Average speed is equals to total distance by total time, ठीक। Average speed is equals to total distance by total time, by total time, okay. अब आप चेक कर लो टोटल डिस्टेंस कितना है, जाने का 20, वापस आने का 20, 20 प्लस 20 कितना हो गया? 40 metre, 40 metre divided by total time. Total time कितना है? जाने का 25 सेकंड, वापस आने का 25 सेकंड, 25 प्लस 25 कितना होता है? 50, 50 सेकंड। ये नीचे एस लिखा हुआ है, एस का मतलब क्या होता है? सेकंड, ओके।
सो एस अब इसको सॉल्व कर लीजिए, जीरो से जीरो चला गया, फोर बाय फाइव कितना होता है, सॉल्व कर लीजिए, फोर बाय फाइव यानी कि फोर को डिवाइड करेंगे फाइव से, करिए फाइव, फाइव की टेबल ऐसी पढ़ो कि या तो फोर आ जाए या तो फोर से छोटा नंबर आ जाए। फाइव वन जा फाइव होता है, नहीं पढ़ सकते हो, फाइव जीरो जा। जब भी आपको ऐसा टेबल पढ़ना हो ना, ध्यान से करो भाई, फाइव की टेबल ऐसी पढ़नी है कि फोर आ जाए तो फोर से छोटा, अब फोर से छोटा क्या पॉसिबल है, जीरो, नेगेटिव में तो ले नहीं जाओगे, फोर से छोटा जीरो पॉसिबल है, तो फाइव जीरो जा जीरो लीजिए, ठीक, फोर माइनस जीरो फोर। अब आप डेसिमल लगा लो, डेसिमल लगा के जीरो बढ़ाएंगे, फाइव एट दा कितना होता है, फोर्टी होता है, ठीक है, रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो, तो आंसर कितना हो गया, जीरो पॉइंट एट, तो फोर बाय फाइव कितना होता है आपका, जीरो पॉइंट एट क्या मीटर पर सेकेंड, ये लीजिए। तो एवरेज स्पीड कितनी हो गई, zero point eight metre per second. अब ये पार्ट ए का आंसर है, ठीक। पार्ट बी में क्या बोला उसने आपसे, पार्ट बी में बोल रहा है एवरेज वेलोसिटी बताओ। अब बच्चों एवरेज वेलोसिटी कैसे निकालोगे, average velocity is given by net displacement, net displacement जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ हो divided by total time, divided by total time. अब एक बात बताओ बच्चों, यहां से देखिए नेट डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, जीरो। भाई ओ से ए पे गया, वापस ओ, ओ पे आ गया, अपने classroom में वापस आ गया, जिस पॉइंट से गया था उसी पॉइंट पे वापस आ गया। इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम हो गए, यानी कि डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, जीरो, क्योंकि इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट होता है और इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम हो गए, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। Net displacement zero divided by total time कितना है, ट्वेंटी फाइव जाने का, ट्वेंटी फाइव आने का, यानी कि टोटल टाइम कितना हो गया, फिफ्टी, फिफ्टी सेकेंड्स, ठीक। सो ये लिखा zero metre net displacement, time fifty second, zero point something क्या होता है, जीरो होता है, जीरो पॉइंट फिफ्टी कितना आ गया, जीरो, सो मीटर पर सेकेंड, ठीक। तो ये पार्ट बी का आंसर है। Average velocity zero metre per second, average speed कितनी है, zero point eight metre per second. Okay students, एक चीज और है कि जब एवरेज वेलोसिटी आ रही जीरो तो यूनिट लिखना मत भूलना, देखो नहीं तो मार्क्स कट जाएंगे। जीरो आ रही तो क्या हो, यूनिट बता दो उसकी, मीटर पर सेकेंड, ठीक, नोट कर लीजिए।